हाई फेंट्स वेलकम टू माई स्मार्ट वर्ल यूट्यूब चैनल मेरा नाम है मंजीत और हमारी आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बहुती क्यूट फ्रेंडली और लवेबल डोग बीड के बारे में जो है बीगल सो फेंट्स पपीज की क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है और यह आप लोग को मेल और फिमेल दोनों ही मिल जाएंगे और फेंट्स बीगल बहुत ही सोसलाइज और फेंडली डोग्स होते हैं जो बिलकुल भी अग्रेसिव नहीं होते इसलिए आप लोग इन्हें किसी भी टाइफ्स की फैमिली या किसी भी टाइफ्स की छोटे बेबीज के साथ भी रख सकते हो बीगल काफी हाई अनर्जी लेवल के डोग्स होते हैं जो हमेशा ही खेलने के मूड में रहते हैं सो फैंट्स अगर आप एक बीगल को पर्चेस करते हैं तो मेक शूर आप लोग उन्हें ज्यादा देर के लिए अकेला ना छोड़ें क्यूकि बीगल्स को अकेला रहना बिलकुल भी पसंद नहीं होता इन्हें हमेशा ही किसी ना किसी के साथ की जरूथ होती है जो इनके साथ खेल सके या अपना टाइम इनके साथ SPEND कर सके अगर आप लोग बीगल्स को घर पे अकेला छोडते हैं तो ये बहुत ही जल्दी प्रेशान हों जाते हैं और हाफिलिंग करने लग जाते हैं साथ में चीजों को तोड़ने या फिर उने कातने भी लग जाते हैं बीगल डोग ओल्रेडी काफी सोसलाइज होते हैं तो ये एक ऐसी डोग ब्रीड है जिने ज़्यादा सोसलाइज करने की जुरूत नहीं होती तो फ्रेंट्स पहले तो आप लोग इन पपीज से मदर फादर की मैटिंग की पिक देख सकते हैं दोनों की क्वालिटी आप लोगों के सामने है तो कमेंट्स में एक बार मुझे लिखकर जरूर बताएं कि इन दोनों की क्वालिटी आप लोगो को कैसी लगी और FENDS जब भी आप लोग Beagle को purchase करें तो एक बात का हमेशा खेल रखें कि Beagle के टेल में हमेशा एक वाइट कलर का मार्क जरूर होता है वो चाहे उनकी डिप में हो या फिर end में अगर किसी भी Beagle की टेल में वाइट कलर का मार्क नहीं है तो हो सकता है कि वो Beagle mix हो और फेंट्स ओनर के पास बीगल के लावा और भी काफी सारी डोग बीड्स हैं अगर आप लोग उन्हें पर्चेस करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप लोग डोग ओनर से बात कर सकते हैं उनका कॉंटक नमबर आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और इंट्रेस्टिंग बात यह है कि सभी ब्रीड्स पे आप लोग को आल अवर इंडिया में डिलीवरी भी मिल रही है बट जो डिलीवरी का चाहज होता है वो पपीज के प्राइस से एक्स्ट्रा होता है बीगल्स को आप लोग स्मोल टू मीडियम साइज के गरों में आराम से रख सकते हैं क्योंकि इनका साइज छोटा होने के विजए से इन्हें ज्यादा स्पेस की जरूरत नहीं बढ़ती और गैस साथ में एक बात का खैल भी जरूर रखें कि बीगल्स को आप लोग सुबेश राम की वोक पर जरूर लेके जाएं और साथ में एक्सरसाइज भी जरूर कराएं क्योंकि बीगल्स बहुत ही जल्दी अपने वेट को फुटोन कर लेते हैं जिसकी वज़े से वो काफी लेजी भी हो सकते हैं और फेंट्स अगर आप बीगल के अलावा और किसी भी डोग बीड के बारे में इन्फोमेशन लेना चाहते हैं या फिर उन्हें पर्चेस करना चाहते हैं तो इस चैनल को एक बार जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ में बैल के अकन पर प्रेस करके उसे ओल पर करें ताकि मेरी सबी वीडियोज आप लोग को मिलती रहें तो गाइस अगर इन पपीज की एज के बारे में बात करें तो ये 38 डेज के हो चुके हैं और इनकी जो लोकेशन है वो है देली NCR से अगर आप लोग डारक जाकर इने परचेस करना चाते हैं तो काफी अच्छी बात है अदर्वाइस आप लोग को इन पे आल अवर इंडिया में डिलीवरी भी मिल रही है तो इन पपीज को आप घर पे मंगाना चाते हैं तो ये सेफली आपके घर तक डिलीवर हो जाएंगे तो फ्रेंट्स अगर फाइनली इनके प्राइस के बारे में बात करें तो ओनरे जो इनके प्राइस की डिमांड की है वो मेल की के 20,000 रुपीज 20,000 रुपे और फीमेल की के 13,000 रुपीज यानि 13,000 रुपे प्राइसिंग में थोड़ा बहुत नेगोशेशन हो सकता है तो उसके लिए आप लोग डोग ओन से डिसकस जरूर करें तो फेंट्स ये बीगल पपीज इनकी क्वालिटी और इनका प्राइस आप लोग को कैसा लगा मुझे कमेंट्स करके एक बास जरूर बताना तो ये थी हमारी एक छोटी सी वीडियो स्क्यूट डोग बीड के उपर तो आशे करता हूँ आज की वीडियो आप लोग को पसंद आई होगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करें तो जल्दी मिलते हैं हमारी एक ओर new and interesting वीडियो के साथ तब तक के लिए गुट बाई